अगर हमारे को उस बिजनिस का समझ आ जाए कि ये बिजनिस है क्या और क्यों ये बिजनिस ग्रो करने वाला है और क्या इसके टेकनिकल्स हैं अगर टेकनिकल्स बिजनिस और फणेंशल्स तीनों को यहाँ पर कंबाइन करके हम एक अंडरस्टैंडिंग बना सकें कि हम किसी इसको क्यों परचेस कर रहे हैं इन तीनों बेस पर तो वहाँ पर उसको टार्गेट तक होल्ड करना हमारे लिए आसान होता है इसको मैं पहले से हमिसा ही कहता हूं कि always इन सब चीजों पर study कर लेना चाहिए जिससे हमें conviction बन सके खुद की understanding के base पर even दो हम किसी के कहने से भी लें तो भी हमें दूसरों के कहने पर नहीं लेना चाहिए means किसी से अगर सुना भी है तो उसके कहने से नहीं लेना चाहिए बलकि उसके कहने से पहले अपनी working करनी चाहिए अगर अपनी working और किसी का कहना match होता है then only यहाँ पर हमें initiate करना चाहिए तो दूसरे की बातों को सुनना एक तरह का assistance मानना चाहिए लेकिन अपना ही पैसा लगा है so this is one of the great thing यह institutional driven होती है और promoters को 20% से ज्यादा holding रखने का depository services में allow नहीं होता इसलिए promoters के पास 20% हिस्सेदारी है और बाकी हिस्सेदारी यहाँ पर institutions के पास है अगर हम यहाँ पर investors का data यहाँ available नहीं है लेकिन अगर आप further check करोगे annual report को open करके तो आपको वहाँ पर यह च business किया है CDSL का main business है जैसे bank account में हमारे पैसे रखे जाते हैं इसी तरीके से demate account में हमारे shares रखे जाते हैं इसका मतलब यह है कि अगर हमने HDFC bank के shares purchase किये तो पैसा हमारा bank account से जाएगा लेकिन जो shares होंगे वह हमारे demate account में आएंगे अब demate account को सबाने के लिए यहाँ पर two companies हैं जो government की तरफ से approved है, एक NHDL है और दूसरा CDSL है, यहाँ NHDL पुरानी company है, CDSL new company है, लेकिन CDSL ने यहाँ पर अच्छे से grow किया और CDSL के पास आज की date में जो market share है, वो जादा है CDSL के comparison में, तो अगर हम यहाँ पर जाकर check भी करें, जैसे मैंने एक bookmark बना कर भी रखा था, CDSL और NHDL का market share किया है, आप search करोगे CDSL, NHDL market share, so CDSL के पास 6 crore active demate accounts है, CDSL has over 6 crore active demate accounts, whereas NHDL has around 2.54 crore accounts, तो यानि कि कुल मिला कर 9 crore के आसपास demate accounts है, और यह March 22 का data है, March 23 तक ही 10 crore का number पार हो चुका है, और उसमें से 70% CDSL के पास है और 30% NHDL के पास है, तो यहाँ पर CDSL की growth पास है, अब यहाँ पर इन companies की income कैसे है, एक बार इस बात को भी समझ लेते हैं, जब भी हमारे CDSL, means हमारे demate account में कोई shares आते हैं, और जब खरीदते हैं, तो जब खरीदते हैं, तब CDSL हमसे कोई पैसा चार्ज नहीं करता, लेकिन जब हम उनs shares को sell करते हैं, तो CDSL अपने ए 15 रुपीज के बीश में, और यह अलग-अलग brokers अलग-अलग चार्ज करते हैं, आपका broker कितना चार्ज करता है, वो आपको चेक करना पड़ेगा, आप अपना laser open करना, और जब आपने कोई share sell किया होगा, तो वहाँ पर वो RD met charges के रूप में, वहाँ पर उस खर्चे को दिख खाएंगे laser में, यह छोटी सी amount है, तो अगर एक करोर के आपने HDFC bank sell किये, तो भी वो 10 रुपीज के आसपासी लगेंगे, CDSL के खर्चे की बात कर रहा हूं में, और अगर आपने सिर्फ एक share sell किया, तब भी आपका same amount लगेगा, क्योंकि per company expense same है, और यह percentage wise नहीं है, यह fix है तो यहाँ पर अगर हमने profit में sell किया, तो भी हमारा same खर्चा है, और अगर आपने नुकसान में sell किया, तो भी आपका same खर्चा है, आपने 1000 के share sell किये, तो भी same खर्चा आएगा, और अगर आपने 1000 crore के sell किये, तो भी same ही खर्चा आएगा, अब क्योंकि active accounts बहुत जादा है छोड़ी छोड़ी amounts में हाँ पर frequently trade होते हैं सभी लोगों को buy and hold करने वाला concept समझ में नहीं आता आज buy करो परसो sell करो आज buy करो एक हफते बाद sell करो तो जितना frequently यहाँ पर sell होगा उतना जादा यहाँ पर CDSL को income होगी एक और important point CDSL को जो income होती है उसका future and options से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि CDSL को income होती है shares के आने और shares के जाने से shares के आने से नहीं होती लेकिन जब आपके account में share आए तो किसी और ने sell किये होंगे so every transaction पर CDSL को कुछ ना कुछ मिलता है equity shares के case में क्योंकि मैंने अगर कुछ buy किया तो किसी ने sell किया होगा तो buy करते हुए मुझसे charge नहीं करेगा लेकिन जिसने sell किया उससे charging होगी अब जब मैं sell करूंगा तो मैं sell करूंगा कोई और buy करेगा तो जो buy करेगा उससे charges नहीं लगेंगे मैंने sell किया तुम उससे होंगे यानि कि every transaction पे कोई ना कोई seller होगा और जो seller होगा उससे वो यहाँ पर processing piece अपनी charge करेंगे तो यह business है अब यहाँ एक important point क्या है जब पिछले one and half year से यहाँ पर market रुकी हुई है and mid cap कि जब profit में आएगा या add पर आएगा तब बेचेंगे अब जब तक हम बेचेंगे ही नहीं तब तक CDSL की income यहाँ पर कुछ भी नहीं होगी अब ऐसे में जब market वापस से recover होकर उपर आती है और वहाँ पर mid cap और small cap दोनों चलना शुरू करते हैं तब यहाँ पर movement शुरू होती है shares के एक portfolio से दूसरे किसी के portfolio में जाने की और तब ही यहाँ पर CDSL की income और ज़ादा बढ़ती है तो जब कभी भी market यहाँ पर down जा रही होगी उच टाइम पर CDSL की income कम हो जाएगी और जब market वापस से recover करके आगे बढ़ना शुरू करेगी तब CDSL की income यहाँ पर और ज़ादा बढ़ जाएगी तो यहाँ पर CDSL की income finally उपर ही जाएगी एक step down, two step up, one step down two step up, वो इसलिए क्योंकि अभी इंडिया में सिर्फ और सिर्फ 3% लोग market में trade करते हैं जबकि अमेरिका में यह number 55% है इस चीज को लेकर फिन से उटने यहाँ पर एक दिखाया भी था percentage जो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि इंडिया का जो which percent of what percent of a nation's population invest in a stock 3% इंडिया का करता है 130 crore population है, चाइना का 13% लोग market में trade करते हैं UK के 33% लोग equity में stocks में trade करते हैं और अमेरिका के 55% करते हैं अब मैं कहता हूँ कि चलो अमेरिका तक पहुचने में हमें बहुत time है लेकिन चाइना तक पहुचने में हमारी आखों के सामनी चीज हो जाएंगी और बहुत जल्दी हो जाएंगी 3% से 13% होना है अब point यह आता है कि विवेक भाई यहाँ पर 3% से 13% तक की जो चीज आएंगी जो यह growth होगी number of investors में पहली बात तो यह बहुत बड़ा number है क्योंकि इंडिया की population बहुत बड़ी है चाइना के जैसी ही है तो 10% अगर market share बढ़ेगा means 10% more people will invest in the market तो इसका मतलब यह है कि 140 crore में से मोटा मोटा 14 crore people यहाँ पर नए लोग आएंगे equity में trade करने के लिए और 14 crore people जब market में trade करने आएंगे तो कम से कम 30 crore accounts को लेंगे क्योंकि एक एक बंदे के पास 2-3-3 accounts है तो यहाँ यह चीज समझने important है एक और जो बात यहाँ पर important है वो मैं आपको यहाँ पर numbers दिखाता हूँ कि जो यह पूरी growth आएगी यह CDSL के पास आएगी NHDL के पास उतनी बहुत जादा नहीं जाएगी इसका क्या reason है अभी आज की date में जादा तर लोग जो discount brokers हैं उनके पास account open कराते हैं और जितने भी discount brokers हैं सबके demate accounts यहाँ पर NHDL में किसी का भी नहीं होता सबके demate accounts यहाँ पर CDSL में open होते हैं यह एक plus point है CDSL के पास जो NHDL के पास नहीं है अगर इसी चीज को हम यहाँ पर search करने लगें तो जैसे हम search करते हैं जीरोधा DP name depository participants name तो यहाँ पर लिखा हुआ आता है depository participant is CDSL जीरोधा जितने भी accounts open करता है CDSL के पास करता है जीरोधा के पास trading account होता है लेकिन जो demate account हो CDSL के पास जीरोधा यहाँ पर open करता है अगर हम सेम ही चीज को यहाँ पर upstokes का देखने लगें जो यहाँ पर 16 digit का number होता है यह अपना CDSL का होता है क्योंकि NHDL के जितने भी demate accounts होते हैं वो IN से शुरू होते हैं जैसे हम यहाँ पर अगर ICISA bank की बात करने लगें ICISA securities की बात करने लगें तो वहाँ पर वो कहाँ open करता है तो आप वो NHDL में open करता है और NHDL की DPID शुरू होती है IN से इस तरीके से और CDSL की शुरू होती है CDDESIT से आप जैसे मैंने 0-धा का बताया वो CDSL में करते हैं आपको अपिस्टोक्स का बताया वो भी 0-धा में ही करते हैं हम Angel 1 की बात करने लगें तो Angel 1 भी हमारा CDSL में ही करता है हम यहाँ पर देख सकते हैं और 5 पैसा भी हमारा यहाँ पर CDSL में ही करता है हम वो भी देख सकते हैं और इस से अलग और भी बहुत सारे नेम्स अगर आप देखोगे जैसे मोतिलालोस वाल है जो conventional यहाँ पर broker है वो भी यहाँ पर CDSL में ही करता है Central Depository Services Limited में जितनी भी growing है जो growth आनी है उस growth का मेरे हिसाब से कम से कम 80% CDSL के पास जाने वाला है वो NSDL के पास नहीं जाएगा क्योंकि NSDL को use करने वाले कौन है ICSA Bank, HDFC Bank, Kotex Securities यह जो banks है banks में बहुत जादा लोग अब नहीं जाते जो है वो है लेकिन जो growth है 90% growth यह discount brokers capture करते हैं और discount brokers के पास जितने वी account खोलते हैं So this is a very plus point Second जो मैं आपको बता चुका हूँ आप नुकसान में बेचो या profit में बेचो यहाँ पर CDSL को आपने चड़ावा चड़ा के जाना है उनके draw box में आपने कुछ पैसे डाल के जाना है यह toll tax जैसा है आपने अगर highway पर जाना है तो आपको toll tax pay करके जाना है चाहे आप एक सवारी हो चाहे आप गाड़ी में दो सवारी बैटी हो चाहे आपकी गाड़ी टू सीटर हो चाहे आपकी गाड़ी यहाँ पर सेवन सीटर हो कोई फरक नहीं है बसकी बात अलग है तो यह सारे points हैं जो यहाँ पर growth के लिए यहाँ पर सीधे सीधे सारे doors open करते हैं अच्छी बात एक और है कि यह एक technology based company है manpower बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती है अगर यहाँ से number of accountable हो जाएं तो जितनी भी revenue बढ़ती है उसका major portion यहाँ पर net profit में जाता है सीधा सीधा क्योंकि platform एक बार बन गया तो platform बन गया यहाँ पर technologically यहाँ पर चीज़े यहाँ पर drive होती है और manual work यहाँ पर ना के बराबर होता है तो यह business और financials को लेकर point है financials को हम लेकर चीज़े देख चुके है कि ever growing company है जैसे जैसे इंडिन market बढ़ रही है वैसे वैसे यहाँ पर net profit consistently बढ़ रहा है और revenue भी उसी हिसाब से यहाँ पर लगातार बढ़ रही है पिछले एक साल में revenue यहाँ पर इसले नहीं बढ़ी क्योंकि market नहीं बढ़ी आप market बढ़ने का क्या link है इस बात का मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पर पहले CDSL का एक बार chart open करते हैं आप ध्यान से समझना कि किस तरीके से हमने सारी चीज़ों को बारीकी से समझना चाहिए आज यहाँ पर highest ever volume है one of the highest ever volume इतनी बड़ी volume में morning में नीचे गिरा कर first candle से नीचे गिरा कर open किया और open करने के बाद में यहाँ पर आप volume देखो किस तरह की आई first one minute में ही है यानि कि यह माल भरा जाता है अब चाहिए इसको block deal बोलें चाहिए इसको bulk deal बोलें या इसको गिरा कर public से माल निकालना बोलें उस चीज़ से मुझे फर्क नहीं पड़ता मुझे यहाँ पर एक चीज़ का फर्क पड़ता है नीचे गिराया गया open करते ही first candle में और सारा माल भर लिया गया four times हुआ था four times हुआ था just one and half year में one year कुछ महिने में September 20 से लेकर December 21 तक क्योंकि यहां से growth आई थी पूरी-पूरी market में September 20 में ऐसा क्या था एक बार इस चीज़ को देखने के लिए Nifty का chart में आपको देखाता हूँ September 20 में यहाँ पर क्या था September 20 हमारा यह period था September 20 वस दिस period यहाँ पर अगर आप इस level को देखने लगें तो almost सारी ही market recover हो गई थी इस particular level पर यानि कि COVID के दोरान जितना भी यहाँ पर fall आया था यह पूरा का पूरा recover हो गया था और यहाँ पर एक यह rounding बन रहा था जिसको cup with handle का नाम दिया जा सकता है तो यहाँ जब यह market और उपर चलने के लिए तयार हुई उस time तक इतने time तक आज अब तक market पूरी recover नहीं होती उस time तक सिर्फ और सिर्फ large cap बढ़ता है और जब market पूरी recover हो जाए उसके बाद जो growth आती है वो mid cap और small cap में आती है क्योंकि retailers यहाँ पर mid cap और small cap की बहुत बड़ी market है इसमें बहुत ज़्यादा trade करते है यहाँ पर frequently trade होते है क्योंकि large cap में लोग बहुत ज़्यादा frequently trade नहीं करते हैं वो लेकर बैठते है small cap वाला retailer होता है वो वहाँ पर फ्रिकुंटली ट्रेट करता है, जितना फ्रिकुंटली ट्रेट होगा, उतना CDSL में को जादा पैसा कमाया जाएगा, CDSL का जादा पैसा बनेगा, तो यहाँ जैसे ही market recover हुई, उसके बाद में हाई जाने की तैयारी हुई, वहाँ पर CDSL में एक का heavy volume नजर आई, और उसके बनाकर उपर जाने की तैयारी कर रही है, और अगर आप आज देखोगे, तो green candle की, जो highest ever green candle है, वहाँ पर जाकर यह बंद हुआ है, इससे पहले जो उपर बंद हुआ था, वो red candle के पास साथ बंद हुआ था, highest ever जो closing है green candle से, वो आज यहाँ पर closing होई है, highest ever level पर nifty यहाँ close हो रही है, तो ऐसे में पता चलता है कि यहाँ से market तेजी होने वाली है, और CDSL की यहाँ पर नहीं शुरुआत होने वाली है, जो लोग ऐसे में market, means stock price को गिरा हुआ देखकर घबराते हैं, वहाँ घबराने की जरूत नहीं होनी चाहिए, हमें वहाँ पर सीखने की जरूत ह नहीं चाहिए, इस सारे points को कितने simplicity के साथ हम समझ सकते हैं, अब यहाँ पर technicals के में आपको कुछ बाते बताता हूं, जो आपको और ज्यादा इन सब चीजों को अच्छा समझाएंगी, CDSL का हम यहाँ पर chart देखते हैं, वापस से CDSL chart पर जाते हैं, एक चीज़ सबसे पहले यहाँ पर क्या नजर आती है, that there is a reverse head and shoulder pattern, तो यहाँ पर यह हमारा left shoulder है, यह हमारा, मैं वापस से बनाता हूं, यह हमारा left shoulder है, this is the head and this is the right shoulder, right shoulder के बाद में हमारी यह breakout candle है, that is 31st में, और breakout candle के top के उपर, high के उपर यहाँ पर एक और closing होना, this is the confirmation of breakout candle, तो breakout का confirmation भी हो गया, उस जब मैंने का हूँ गया है, कि नीचे आने के case में, अगर shoulder, जो right shoulder है, इसके नीचे closing हो जाए, तो यह हमारा पूरा pattern बिकार हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, नीचे आया, माल भरने के लिए नीचे आया, और shoulder के नीचे नहीं गया, यानि कि यह pattern as it is, sustain करता है, तो एक एक pattern बनता है, इस V20 strategy को सीखने के लिए, जो मैंने अपना online paid course डाला हुआ है, आप channel पर जाना, playlist में जाना, उसमें हिंदी और English version में, दोनो 7-7 videos हैं, 3-3 hours each की, पूरे को देखना, उसमें बहुत सारी strategy सिखाई हूँ है, V21 of the strategy, अब यह हो गया, second strategy हो गया, थर्ड यहाँ प पर 4 बार ऐसा हुआ है, 3 times पहले हुआ है, कि same level पर आया, और उपर गया, इस range में, फिर दुबारा आया, फिर इसी range में गया, फिर तीसरी बार आया, फिर same range में गया, और अब भी 4th time, यह उस level से भी नीचे है, और वापस से जाने की तियारी कर रहा है, अब इस तरीके से स 36% का move आया था, यहां से current price से भी इसी तरह का movement नजर आता है, अगले 1-10 साल में, यह company का business ही अलग है, यह uni company है, कुछ ही companies है, अब कुछ लोग कैसातने हैं, भाई, कुछ नहीं company आकर पर तो same business कर सकती है, NSE का business चुराने के लिए बहुत सारी companies ने, पता नहीं कितने कितने ज नहीं है, जब सब कुछ अच्छा चल रहा है, तो यह business ऐसे एक हाथ से दूसरे हाथ में नहीं जाता, यह कोई 5 रुपे का business नहीं है, 5 रुपे का नहीं है, कि आज इससे टोफी खरीद ली कर दूसरे से खरीद लेंगे, क्योंकि इसने आखे दिखाई थी, यहां ऐसा कुछ नहीं होता, यह long term stories है, long term association है, HDFC bank का, जब से demate account खोलते थे, 2004 में मेरा demate account खुला था, तब से लेकर आज तक NHD ली उनका चल रहा है, there is no change, क्या बाकियोंने offer नहीं क्या होगा, पर क्यों change करना है, जल्दी से change नहीं होती यह चीज़े, यहां पर सिर्फ सीखते रहने की आपको समझ में आपकी nature के हिसाब से, उसको follow करके चलो, मैं आपको सिखाता रहूंगा, यह मेरा काम है, आपका काम है खुद सीखना, अपने दोस्तों को सिखाना, उनको वीडियो forward करना, subscribe करना, subscribe कराना, कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जाहें